Hello my dear students, welcome करता हूं मैं Bharat Panchal और Chemistry Guruji अगेन आप सबका एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो में। तो आज हम लोग करने वाले हैं most important MCQs of the chapter electrochemistry, जिसमें हम लोग, अ, NCERT Exemplar के क्वेश्चन देखेंगे, इसके अलावा अलग-अलग बुक से कुछ MCQs देखेंगे एंड रीजन असर्शन क्वेश्चन भी करने वाले हैं जिसमें बच्चे प्रॉब्लम फेस करते हैं। तो ये वीडियो बहुत हेल्पफुल रहने वाली है और मैं मान के चल रहा हूँ कि आप लोगों ने इस चैप्टर के नोट्स और इस चैप्टर का वन शॉट देख लिया है ना, तभी ये ज़्यादा फायदेमंद रहेंगे, तभी आप लोग ईजिली समझ सकते हो कि यार सर समझाना क्या चाहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं MCQs of the chapter electrochemistry. Question number 1, which will, which cell will measure standard electrode potential of copper electrode? Copper electrode का आपको स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल मेजर करना है। पॉइंट नंबर 1 की अगर standard electrode potential single electrode का मेजर करना वो पॉसिबल नहीं है, तो उसके लिए आपको जरूरत पड़ेगी किसी रेफरेंस इलेक्ट्रोड की, और रेफरेंस इलेक्ट्रोड आप लोग यूज करते हो शी स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड नाम का जो डिवाइस होता है। तो देखिए, अ, यहाँ पर कौन सी कंडीशन है जो सेटिस्फाई कर रही है। अ, वहाँ पर एच सी एल की कंसंट्रेशन 1 मोलर होनी चाहिए, कॉपर के जो सोल्यूशन उसकी कंसंट्रेशन 1 मोलर होनी चाहिए ना। स्टैंडर्ड है तो कंडीशन स्टैंडर्ड होनी चाहिए और प्रेशर 1 बार होना चाहिए। तो सारी कंडीशन को जो सेटिस्फाई कर रही है सिर्फ एक ही कंडीशन कर रही है, और वो हमारे पास ये वाली है ना। आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन बहुत सुंदर है, मतलब सुंदर क्या है सर, ये मिस्टर इंडिया का कंपटीशन जीत के आया क्या, अच्छा है मतलब। Electrode potential for magnesium electrodes varies according to the equation. ये इक्वेशन आप सबको पता है कि ये कौन सी इक्वेशन है, नर्न्स्ट इक्वेशन है। The graph of E M G two positive by M G है ना, versus log M G two positive का ग्राफ करना है। तो पहले तो आपको जो इक्वेशन दे रखी है इस इक्वेशन को देख लो, ये क्या है, E M G two positive by M G is E naught M G two positive by M G minus zero point zero five nine by two log one by concentration of M G two positive. अगर आपको देखिए ग्राफ निकालना है log M G two positive के रिस्पेक्ट में, तो आप इसको log M G two positive बनाओगे, इसको इधर लेके जाओगे तो बाहर वाला साइन चेंज हो जाएगा। तो आई थिंक ये है E M G two positive M G is equal to E naught M G two positive M G plus zero point zero five nine by two log M G two positive, है ना। अगर आप इनका रिलेशन देखो तो आई थिंक डायरेक्टली वाला है, और कुछ ना कुछ तो वैल्यूज आएगी, कुछ ना कुछ तो जुड़ेगा ही, बढ़ती जाएगी। तो ग्राफ यहाँ से आपको ये वाला मिलने वाला है, ये वाला ग्राफ है ना, इस तरह से इंक्रीज होगा।
आगे बढ़ते हैं, next question, which of the following statement is correct? E cell and, uh, Gibbs energy of the reaction of cell reaction both are extensive property. E cell and delta Rg of cell both are intensive property. E cell is an intensive property, delta Rg of cell reaction is an extensive property. मैं समझाता हूँ एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज किसे कहते हैं, वो मैंने सॉल्यूशन चैप्टर में भी करवाई है। एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज कहा जाता है विच डिपेंड्स अपॉन अमाउंट, ठीक है ना। और इंटेंसिव प्रॉपर्टीज कौन सी होती हैं, which depends, which are independent on amount, which depends upon nature. तो जो ई सेल होता है वो नेचर ऑफ सेल पे डिपेंड करता है। और डेल्टा आर जी का तो फॉर्मूला क्या होगा, delta R G is minus N F E naught cell, है ना। कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन को लॉस गेन हो रहा है तो उससे चेंज हो जाएगा, तो यहाँ से ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा भाई। हम्म, आगे बढ़ते हैं, next question, the difference between the electrode potential of two electrodes when no current is drawn through the cell, है ना। दो इलेक्ट्रोड्स के बीच का जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल का डिफरेंस है, जब उसमें से कोई सेल पास न, अ, कोई करंट पास नहीं हो रहा है, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उसे हम लोग बोलते हैं सेल ईएमएफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following statement is not correct about an inert electrode. Inert समझते हो ना, non reactive. It doesn't participate in the cell reaction, जब रिएक्शन ही नहीं करेगी तो काहे की पार्टिसिपेट करेगी। It provide surface इधर फॉर ऑक्सीडेशन और फॉर रिडक्शन। जी हाँ, ऑक्सीडेशन रिडक्शन को सरफेस प्रोवाइड करते हैं। It surface, it provide surface for the conduction of electrons, it provide surface for redox reaction. आपको इसमें से गलत पॉइंट निकालना था, तो यही इसमें गलत पॉइंट है कि रेडॉक्स रिएक्शन के लिए सरफेस प्रोवाइड करते हैं। और मैंने हमेशा बोला है, अगर आप किसी क्वेश्चन में गलत पॉइंट निकाल लेते हो तो उसके बाद ये देखो कि सही पॉइंट कौन से हैं, बाकी सारी बातें सही हैं। तो क्या कि ये सेल रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करते, ये सरफेस प्रोवाइड करते हैं इधर ऑक्सीडेशन और for reduction, it provide surface for conduction of electrons. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है an electrochemical cell can behave like an electrolytic cell when. एक इलेक्ट्रोकेमिकल सेल एक इलेक्ट्रोलिटिक सेल की तरह बिहेव कर सकता है कब? जब आपका एक्सटर्नल पोटेंशियल ज़्यादा हो जाए सेल के पोटेंशियल से, ठीक है ना। सेल काम करना कब बंद कर देगा? अगर दोनों इक्वल हो जाए, एक्सटर्नल भी और ई सेल भी। और कब कोई फर्क नहीं पड़ेगा? अगर एक्सटर्नल पोटेंशियल कम है सेल के पोटेंशियल से। तो अब देखो कहाँ पर एक्सटर्नल पोटेंशियल ज़्यादा है, इस केस में एक्सटर्नल पोटेंशियल ज़्यादा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the statement about solution of electrolyte is not correct. Conductivity of solution depends upon size of ions, conductivity depends upon viscosity of ions, conductivity doesn't depends upon solvation of ions present in solution, Conductivity of solution increases with temperature, आपने बताना कौन सी बात सही नहीं है। तो यहाँ पर कौन सी बात सही नहीं है? कंडक्टिविटी ऑफ आयंस की बात की गई है, है ना, मतलब कोई इलेक्ट्रोलाइट है, जब आप उसमें से करंट पास कराओगे तो आयंस की फ्लो की वजह से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होगी। तो बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करती है, वो टेम्परेचर पर डिपेंड करती है, कितनी स्पीडली वो आयंस डिसोसिएट हो रही है इस पर डिपेंड करती है, साइज ऑफ आयंस पे डिपेंड करती है ना, अगर बड़े साइज होंगे तो वो ईजिली मूव नहीं कर पाएंगे, विस्कोसिटी पे डिपेंड करती है, सोल्वेशन पे भी डिपेंड करती है, ठीक है। वही अगर नोट्स पढ़े हैं, नोट्स में बहुत क्लियरली ये पॉइंट लिखे हुए हैं। हम्म, अगला क्वेश्चन है, अच्छा डाटा बार बार यूज होगा, मैं इसका ना, अ, स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ, अगले पेज पे चिपका दूंगा ना भाई, मानते नहीं हो, एक तो हर एक बात को ना दिल पे लगा लेते हो। चलो come to the point. Using the data given below find out the strongest reducing agent. अब देखो यार रिड्यूसिंग एजेंट कौन सा है, अच्छा ये रिडक्शन पोटेंशियल दे रखा है, मींस ये ईज ऑफ रिडक्शन है, है ना, रिडक्शन ही है ना। आप देखो यहाँ पर क्रोमियम का ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सिक्स है, यहाँ पर प्लस थ्री है, ऑक्सीडेशन नंबर घट रहा है, यहाँ पर जीरो है, माइनस वन है, घट रहा है, यहाँ पर, अ, प्लस सेवन है, प्लस टू है, घट रहा है, ये प्लस थ्री है, ये जीरो है, तो ये ईज ऑफ रिडक्शन है। तो अगर किसी पे रिडक्शन ईजिली होगी तो वो रिड्यूसिंग एजेंट अच्छा नहीं हो सकता, और अगर किसी पर रिडक्शन ईजिली नहीं हो रही है तो वो रिड्यूसिंग एजेंट अच्छा होगा। Are you getting my point? Reducing agent किसे कहते हैं? जिसपे ऑक्सीडेशन अच्छे से होती है, रिडक्शन मुश्किल से होती है। तो आप यहाँ पर वैल्यू देखो, यहाँ पर आपको <clears throat> रिडक्शन पोटेंशियल दे रखे हैं, आप इनका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल भी निकाल सकते हो, आप इन सबका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल निकाल लो तो आपको पता चल जाएगा किस पे ऑक्सीडेशन ज़्यादा ईजिली हो रही है, और जिस पर ऑक्सीडेशन ज़्यादा ईजिली हो रही है वो रिड्यूसिंग एजेंट अच्छा है। तो यहाँ पर रिड्यूसिंग रिडक्शन पोटेंशियल की टर्म्स में ही अगर आप आंसर निकालना चाहो तो जिस पे सबसे कम रिडक्शन के चांसेस हैं, इसकी वैल्यू पॉजिटिव है, इसकी वैल्यू पॉजिटिव है, इसकी वैल्यू पॉजिटिव है, इसकी वैल्यू नेगेटिव, मतलब ये रिडक्शन नहीं चाहता, रिडक्शन नहीं चाहता मतलब ये ऑक्सीडेशन चाहता है, ऑक्सीडेशन चाहता है तो ये रिड्यूसिंग एजेंट अच्छा है। तो बिरादर यहाँ पर आंसर क्या आएगा, क्लियर है? आप इसकी ऑक्सीडेशन पोटेंशियल निकालें, फिर देख लेना हाँ यार ये चाहता है अच्छे से। अब इसमें कंफ्यूजन होता है ना कि सर ये तो C R three positive C R है, कन्वर्ट करके देख लो ना, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल निकालो। चलो अगला समझाता हूँ, थोड़ा रिलेट कर पाओगे। यूज द डाटा, डाटा लेके आए हैं साथ में, मुझे पता था हमें धोखा मिलेगा। Use the data given in question number 8, find out which of the following is the strongest oxidising agent. तो जिस पे रिडक्शन सबसे बड़ी हो रही है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट सबसे अच्छा है। तो देखो इसकी है 1.33, 1.36, 1.51, 0.74। आंसर मिल गया होगा कि भाई सबसे बढ़िया रिडक्शन इस पे हो रही है। M N O four negative मस्त चाहता है तो यहाँ पर M N O four negative. अगला क्वेश्चन है, दोबारा चिपका देते हैं भाई।
क्वेश्चन है using the data given in question number eight find out in which option of option the order of reducing power is correct. Reducing power का मतलब होता है खुद को ऑक्सीडाइज करना, दूसरों को रिड्यूस करना, खुद पे ऑक्सीडेशन करवाना। तो आप इनके ऑक्सीडेशन पोटेंशियल लिख लो, लिख लो, पहले लिख ही लो। तो सी आर थ्री पॉजिटिव से C R two O seven two negative कितनी वैल्यू आएगी? साइन चेंज हो जाते हैं ना, अगर आपको रिडक्शन पोटेंशियल दे रखा है, आपको ऑक्सीडेशन पोटेंशियल निकालना है तो साइन चेंज कर दो। इसके बाद E naught C L negative C L two कितना हो जाएगा यहाँ से, यह आ जाएगा one point three six volt, minus का one point three six volt. E naught M N two positive M N O four negative one point five one volt minus का। ई नॉट सी आर से सी आर थ्री पॉजिटिव ये हो जाएगा minus zero point seven four volt, minus नहीं प्लस है ना। तो भाई साहब अब आप ये देखो कि ये इनका आपने ऑक्सीडेशन पोटेंशियल निकाल लिया, तो जिसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ज़्यादा उसकी रिड्यूसिंग पावर ज़्यादा, तो सबसे ज़्यादा ऑक्सीडेशन पोटेंशियल सी आर का है और सबसे कम किसका है, एम एन टू पॉजिटिव का है, ठीक है। इसके बाद सी एल नेगेटिव का है। तो आप देखो सबसे पहले एम एन टू पॉजिटिव, फिर सी एल नेगेटिव और सबसे ज़्यादा सी आर। तो आई थिंक ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो रहा है। क्लियर है कि नहीं? इस तरह से कर लेंगे। अगला क्वेश्चन है most stable in its reduced form, कौन रिड्यूस होके सबसे ज़्यादा खुश है? तो आप देखो कि किसका रिडक्शन पोटेंशियल सबसे ज़्यादा है, मतलब वो रिड्यूस होके सबसे ज़्यादा खुश हो रहा है। हम्म, रिड्यूस्ड फॉर्म, रिड्यूस्ड फॉर्म ये है, रिडक्शन होके ये आ रहा है। तो आप देख लो भाई सबसे ज़्यादा इस केस में आ रहा है, तो सबसे ज़्यादा स्टेबल भी यही होगा। हम्म, अगला क्वेश्चन है, अरे भाई अगला क्वेश्चन ये है, use the data of question number eight find out the most stable oxidise species. अब आप इनका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल लिख लो, मैं यहाँ से लिख लेता हूँ इनका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। अब आप ये देखो सबसे ज़्यादा ऑक्सीडाइज होके कौन खुश है। हम्म, यहाँ पर ये भाई साहब सबसे ज़्यादा खुश हो रहे हैं ऑक्सीडेशन करा के स्वयं पे। हम्म, आगे मूव करते हैं। The quantity of charge required to obtain one mole of aluminium from A L two O three, A L two O three से बनाना है आपको, A L two O three, A L two O three को ब्रेक कर दो ना, ये हो जाएगा two times of A L three positive. तो क्या करेगा, सिक्स इलेक्ट्रॉन्स का गेन करेगा और यहाँ से आपको दो मोल्स ऑफ एल्यूमिनियम मिल जाएंगे। बट आपको दो मोल्स नहीं चाहिए, आपको एक मोल चाहिए। एक मोल चाहिए तो सब कुछ आधा आधा हो जाएगा। ए एल थ्री पॉजिटिव क्या करेगा, थ्री इलेक्ट्रॉन्स का गेन करेगा, तो ए एल, तो थ्री इलेक्ट्रॉन्स का गेन किया है तो थ्री फैराडे ये हो जाएगा हमारे पास। हम्म, अगला क्वेश्चन है, the cell constant of a conductivity cell changes with the electrolyte, changes with change of concentration of electrolyte, changes with temperature of electrolyte, remains. अरे भाई सेल कांस्टेंट है तो वो कांस्टेंट ही रहता है। सेल कांस्टेंट को हम लोग जी स्टार से रिप्रेजेंट करते हैं और फॉर्मूला होता है इसका L by A, if I am not wrong, ठीक है। लेंथ और एरिया फिक्स कर दिया जाता है जो कांस्टेंट रहता है, इसी को हम बोलते हैं सेल कांस्टेंट। अगला क्वेश्चन है, while charging the lead storage battery. अच्छा चार्जिंग, अच्छा डिस्चार्जिंग की रिएक्शन तो आप लोगों को शायद याद होगी, एक होती है एट एनोड, मैं बता देता हूँ, मैंने करवाई हुई है। P B plus S O four two negative gives two electron और इधर हो जाता है P B S O four. At cathode क्या हो जाता है भाई, ये ड्यूरिंग डिस्चार्जिंग की रिएक्शन है, ये हो जाता है P B O two plus S O four two negative plus four H positive plus, uh, two electron, है ना। तो यहाँ पर बन जाता है P B S O four plus two H two O, और जब इसको कंबाइन करके लिखते हो ओवरऑल सेल रिएक्शन, तो सिर्फ ये चीज़ कैंसिल होती है ना, ये बाकी सब कुछ ऐसे है कैसे, P B plus two S O four two negative plus P B O two plus four H positive gives two P B S O four plus two H two, comes to the point. क्या कह रहा है, P B S O four anode is reduced to P B. अच्छा आपको बोल रहा है वाइल चार्जिंग, चार्जिंग में ना रिएक्शन उल्टी हो जाती है, ये इधर आ जाएगा और ये इधर, एनोड पर यही तो होगा, P B S O four से क्या बन रहा होगा, पी बी, हम्म, यही हो रहा है ना भाई, P B S O four से ये दो इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, रिडक्शन होगी और ये क्या बन जाएगा, पी बी एनोड पे। अगला क्वेश्चन है, अ, limiting molar conductivity of N H four O H is, ये कोलरस लॉ है और कोलरस लॉ का इंपॉर्टेंट है। तो एन एच फोर ओ एच में आप ये देख लो कि एन एच फोर किधर है, फिर देख लो ओ एच किधर है, और जो चीज़ आपको एक्स्ट्रा मिलेगी वो निकाल दो। एन एच फोर तो सब में ही है, ठीक है ना। बाकी एन एच फोर ओ एच में N H four O H नहीं जोड़ेंगे, कुछ और N H four C L ले लेंगे, उसमें जोड़ देंगे एन ओ एच और माइनस हो जाएगा एन ए सी एल। देखो ना, आपको इधर एन एच फोर चाहिए और ओ एच चाहिए, ये नहीं चाहिए एन ए सी एल, तो इसको बाहर निकाल देंगे, ये है।
ओके, बहुत शानदार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in the electrolysis of aqueous sodium chloride solution which of the half cell reaction will occur at anode. देखिए अगर आप सोडियम एक्वस सोडियम क्लोराइड लेते हो, सोडियम क्लोराइड है तो आपके पास एन ए पॉजिटिव होगा, ओ एच, सोडियम क्लोराइड है ना, एन ए पॉजिटिव होगा, सी एल नेगेटिव होगा, और इधर एच पॉजिटिव होगा, ओ एच नेगेटिव होगा, वाटर होगा, ठीक है ना। ये जाने के लिए एलिजिबल हैं, कैटायन है, कैथोड पर जाते हैं, रिडक्शन करवाते हैं, ठीक है, और ये जाने के लिए एलिजिबल हैं एट एनोड। तो आप ये देख लो, पहली बात एनोड किधर दिख रही है, एनोड, सॉरी एनोड, एनोड पर कौन सी रिएक्शन होती है भाई, ऑक्सीडेशन। तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल देख लो, इसका 1.23, इसका है 1.36, तो जिसका ज़्यादा है वो एनोड पर जाके रिएक्शन करेगा। बाकी इसकी बहुत बढ़िया ट्रिक भी आप लोगों को वन शॉट में मिली होगी शायद, अगर आपने पढ़ा है ठीक से तो। बाकी यहाँ पर एनोड पर ऑक्सीडेशन होती है, आप ऑक्सीडेशन पोटेंशियल देख लो, जिसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ज़्यादा उस पर होने वाली है। आगे कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। The representation of the galvanic cell made up by copper and silver electrodes in which of the following reaction takes place. Copper से कॉपर टू पॉजिटिव हो रहा है, मतलब इधर ऑक्सीडेशन है, ऑक्सीडेशन लेफ्ट में देखो, और ये टू ए जी पॉजिटिव से टू ए जी हो रहा है, ये रिडक्शन हो रही है, तो ऑक्सीडेशन लेफ्ट में होती है, रिडक्शन राइट में होती है। तो देखो किसमें दिखा रखा है, मेरे हिसाब से तो ये रहा है ना, सी यू से सी यू टू पॉजिटिव और ए जी पॉजिटिव से ए जी बन रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, at the time of equilibrium inside the Daniell cell Nernst equation can be can be expressed as. Nernst equation को आप किस तरह से एक्सप्रेस कर सकते हो? देखिए इक्विलिब्रियम पे क्या हो जाता है, जो ई सेल हो जाता है ना बेटा, वो जीरो हो जाता है। तो आप देख लो, और आप ऊपर लिखते हो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, नीचे लिखते हो रिडक्शन पोटेंशियल। अब देखो किस किस में दे रखा है आपको। हम्म, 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 हम्म। आई थिंक, uh, ये हमारा राइट आंसर होगा, है ना। एट इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम स्टेज पे ई सेल क्या हो जाता है, ई सेल जो है बेटा जी आपका जीरो हो जाता है, बाकी सब कुछ सेम रहता है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, next, corrosion can be prevented by, corrosion से बचाना है, अलोइंग, अलोइंग समझते हो ना, मेटल्स को मिक्स कर दो। गैल्वेनाइजिंग, गैल्वेनाइजिंग क्या होता है कि आयरन के ऊपर हम जिंक की कोटिंग कर देते हैं, टिनिंग, टीन की कोट कर देते हैं। तो ऑल ऑफ द अबव, हर एक मेथड है जो प्रिवेंट करेगा। नेक्स्ट है the role of platinum and palladium metal used in fuel cell are, किस लिए आते हैं भैया? प्लेटिनम पैलेडियम वहाँ पर, अ, कैटलिस्ट का रोल प्ले करते हैं, तो वो क्या करते हैं भैया, to increase the rate of electrode reaction. अगला क्वेश्चन है, a fuel cell is used to convert chemical energy into, chemical energy से क्या बनाते हैं भाई, इलेक्ट्रिकल एनर्जी। बाकी Fuel cell chemical energy से इलेक्ट्रिकल एनर्जी तो नहीं बनाता है। एक्चुअल में energy from the combustion of fuel, fuel की कंबशन से जो एनर्जी आती है उसे इलेक्ट्रिकल एनर्जी बनाते हैं। आगे बढ़ते हैं। The cell suitable for hearing aids, watches etcetera. तो छोटू सा सेल आता है, चुटकू सा, उसे मर्क्यूरी सेल बोलते हैं। Lead storage battery consist of lead anode and lead sulphate नहीं, lead oxide cathode. Lead anode का रोल प्ले करता है और लेड ऑक्साइड कैथोड का रोल प्ले करता है। Molten NaCl conduct electricity due to the presence of, भैया इलेक्ट्रोलाइट इलेक्ट्रिसिटी क्यों कंडक्ट करते हैं? क्योंकि उनके पास फ्री आयंस होते हैं, है ना, मूवेबल आयंस होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the unit of cell constant. Cell constant मैंने बताया था जी स्टार से रिप्रेजेंट करते हैं, एल बाई ए फॉर्मूला होता है और यूनिट होती है इसकी सेंटीमीटर इनवर्स, है ना, एल बाई ए, लेंथ की यूनिट सेंटीमीटर, एरिया की unit centimetre square, cancel out centimetre inverse. अगला क्वेश्चन है an increase in equivalent conductance of a strong electrolyte with dilution is mainly due to, an increase in एक इलेक्ट्रोलाइट में इक्विवेलेंट कंडक्टेंस जो है इंक्रीज हो गई है डाइल्यूशन के साथ, वो क्यों होती है? Due to the increase in number of ions, increase in ionic mobility. यही बात है कि आयंस की मोबिलिटी बढ़ गई है, आयंस की मूव करने की स्पीड बढ़ जाती है। हम्म, भैया डाइल्यूशन किया, पानी डाल दिया तो कंडक्टिविटी ज़्यादा होगी, तो क्यों? क्योंकि ना मूव करने को उनको ज़्यादा स्पेस मिल रहा है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, which of the given statement is correct for a Daniell cell made up of zinc and copper when external potential is more than 1.1 volt? Electrons flow from, अच्छा अगर एक्सटर्नल पोटेंशियल आपका ज़्यादा है तो क्या होगा, सब कुछ उल्टा होने लगेगा। इलेक्ट्रॉन जाते हैं जिंक से कॉपर, करंट जाता है कॉपर से जिंक, अब इसका उल्टा हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन्स कहाँ से कहाँ जाने लगेंगे? From copper to zinc, and current कहाँ से कहाँ जाने लगेगा? Zinc to copper. Electrochemical cell convert which of these energy into electrical energy? भैया वो केमिकल एनर्जी का यूज करता है। हम्म, अगला क्वेश्चन है galvanization is a method to protect iron from corrosion, यही बात थी, है ना। और कैसे प्रोटेक्ट करता है उसके ऊपर हम जिंक की कोटिंग कर देते हैं, ठीक है। तो इसके बाद हमारे पास आ जाते हैं, अ, इसके रीजन असर्शन क्वेश्चन। और रीजन असर्शन में लगभग हर क्लास में आपको बताता हूँ, दोबारा बताता हूँ। रीजन असर्शन में क्या होता है कि दो स्टेटमेंट दी होती हैं, अगर असर्शन एक करेक्ट स्टेटमेंट है, रीजन एक करेक्ट स्टेटमेंट है और दोनों इंटरलिंक्ड है, रीजन एक करेक्ट एक्सप्लेनेशन है for assertion, then we use A. Assertion correct statement है, रीजन करेक्ट स्टेटमेंट है बट आपस में लिंक नहीं है, then we use B. Assertion correct है, रीजन गलत है, then we use C. Assertion गलत है, रीजन सही है, देन वी यूज डी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Copper doesn't dissolve in H C L, ये असर्शन है और ये सही बात है कि ये नहीं डिजोल्व होता। The value of standard electrode potential for copper is positive, है ना। हाइड्रोजन से नीचे जो भी होते हैं वो नहीं डिजोल्व होते हैं एसिड्स के अंदर। तो यहाँ पर आप लोग क्या यूज कर सकते हो भैया, ए। अगला क्वेश्चन है, lithium ion is the weakest oxidising agent. Lithium has the lowest electrode potential. Electrode potential का मतलब होता है रिडक्शन पोटेंशियल। इसका रिडक्शन पोटेंशियल सबसे कम होता है, दैट्स वाई ये सबसे वीकेस्ट ऑक्सीडाइजिंग है, है ना। अगर किसी का रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा है, रिडक्शन अच्छा शो करेगा तभी तो ऑक्सीडाइजिंग अच्छा होगा। तो बातें इंटरलिंक्ड है। ए। अगला है, Daniell cell is an example of galvanic cell. जी हाँ, Daniell cell convert electrical energy into chemical energy. ये हैप्पी बर्थडे कर दिया, ये बात उल्टी हो गई है ना। अ, तो असर्शन सही है, रीजन गलत है, तो हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे सी। अगला क्वेश्चन है below, greater the reduction potential greater is the tendency to be reduced and stronger is the reducing agent. Greater is the reduction potential, जितना ज़्यादा रिडक्शन पोटेंशियल होगा तो रिड्यूस होने की क्षमता, रिड्यूस होने की क्षमता उतनी ज़्यादा नहीं है। दूसरों को रिड्यूस, अगर किसी का stronger is the reducing agent, नहीं नहीं, अगर कोई रिड्यूस हो रहा है, ख़त्म हो रहा है खुद, तो वो स्ट्रोंगर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा। ये बात गलत दे रखी है। Species having lower value of reduction potential is the strongest reducing agent. अगर किसी का रिडक्शन पोटेंशियल कम है, मतलब उस पर ऑक्सीडेशन इजीली हो रही है, तो वो स्ट्रोंगर क्या होगा, रिड्यूसिंग एजेंट। तो यहाँ पर असर्शन गलत है, रीजन सही है, तो हम लोग क्या यूज करेंगे, डी। आगे है, when zinc electrode is connected to C, zinc will be oxidized to zinc 2 positive, H positive, uh, will be reduced to H2. Negative sign for E naught Zn2 positive shows that the zinc is more reactive than hydrogen. बिल्कुल सही बात है, लिंक्ड है, तो यहाँ पर हम लोग क्या यूज करेंगे, ए। अगला है next, if E naught cell is more than zero thus reaction is feasible. ये बात सही है, अगर E naught cell more than zero है तो रिएक्शन फीजिबल होती है। One molar copper sulphate solution can not be stored in zinc pot, ये बात भी सही है। बातें दोनों सही है बट इनका आपस में लिंक नहीं है, है ना। आपने सुना होगा कि अगर ई नॉट सेल की वैल्यू पॉजिटिव आती है इट मीन्स वो सेल पॉसिबल है, और one molar copper sulphate solution can not be stored in zinc pot, वो भी सही है। देखिए स्टोरेज के लिए ना जरूरी है कि जो आपका कंटेनर है उस पर रिडक्शन हो रही हो, ना कि उस पर ऑक्सीडेशन हो रही हो। अगर देखिए जिंक पोट जो है, जिंक का जो कंटेनर है, जब आप उसमें कॉपर सल्फेट डालोगे तो धीरे धीरे इलेक्ट्रॉन देता चलेगा और धीरे धीरे इलेक्ट्रॉन देके ख़त्म हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पर, अ, बातें दोनों सही हैं बट आपस में लिंक नहीं है, और जब बातें सही हों लिंक ना हो तो हम यूज़ करते हैं बी। अगला क्वेश्चन है, Next, ions are the carriers of current in the internal circuit of the cell. हाँ, इंटरनल सर्किट में आयंस की वजह से करंट चलता है। अगला, electrons are the carriers of current in the external और आउटर सर्किट में इलेक्ट्रॉन्स की वजह से। बातें सही हैं, तो यहाँ पर क्या यूज करेंगे हम लोग, बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the relationship between Gibbs free energy of the cell reaction in a galvanic cell and the E M F the cell is delta G N F E cell. ये बात सही नहीं है, delta G is equal to minus N F E cell होना चाहिए था। When the cell reaction reaches equilibrium and the cell is completely discharged, E cell is equal to 0। ये बात सही है, असर्शन गलत है, रीजन सही है, तो हम लोग यहाँ पर क्या यूज करेंगे, डी। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट अभी है हमारे पास, conductivity always decreases with decrease in concentration. सही बात है, कंडक्टिविटी घट जाती है on dilution for both strong and weak electrolyte. Number of ions per unit volume decrease on dilution, क्योंकि जब डाइल्यूशन करते हैं तो number of ions per centimetre cube घट जाते हैं, दैट्स वाई कंडक्टिविटी घट जाती है। तो बातें सही हैं, लिंक्ड हैं, वी यूज ए। अगला है, molar conductivity of solution of strong electrolyte increases on dilution. देखिए कंडक्टिविटी और मोलर कंडक्टिविटी अलग-अलग चीज़ें होती हैं। मोलर कंडक्टिविटी ऑन डाइल्यूशन बढ़ती है, कंडक्टिविटी ऑन डाइल्यूशन घटती है, ठीक है ना, याद रखना। Molar conductivity of solution of strong electrolyte increases on dilution, on decrease in concentration. देखिए डाइल्यूशन बढ़ाने का मतलब क्या है, कंसंट्रेशन का कम हो जाना। मोबिलिटी ऑफ आयंस जो है वो इंक्रीज, ये अभी हमने इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी में बात की थी, अर्थात मोलर कंडक्टिविटी इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी एक ही बात है, बातें सही हैं, इंटरलिंक्ड हैं, तो हम लोग यूज करेंगे A. And increase in molar conductivity for weak electrolyte is more than that of strong electrolyte. हाँ, मोलर कंडक्टिविटी जो होती है वीक की ज़्यादा, अगर आपने वो कर्व देखा हो डी बाई हक्कल वाला, वो मतलब स्ट्रॉन्ग के लिए इस तरह से जाता है, वीक के लिए इस तरह से चलता है, है ना। अगला है direct current is used for measuring resistance of an electrolytic solution. बातें सही हैं बट लिंक्ड नहीं है, और लिंक नहीं है तो हम लोग यूज़ करेंगे बी। तो ये था जी बेटा जी आपके most important MCQs of the chapter electrochemistry, और इनकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल जो कि Bharat Panchal सर के नाम से है। कुछ भी डाउट हो आप कमेंट कर सकते हो, या फिर इंस्टाग्राम हैंडल है Bharat Panchal 92 के नाम से, आप वहाँ पर भी मुझे मैसेज कर सकते हो। मैं कोशिश करूँगा जल्द से जल्द आपके मैसेज का रिप्लाई करने की। बहुत ख्याल रखिए, बहुत जल्द मिलते हैं। God bless you all, please take care. जय हिंद।